एक एज के बाद जॉइंट्स में स्पेशली घुटनों में पेन सब्ती होता है। ऐसा इसरी होता है क्योंकि हमारे जो बोल्स हैं वो आपस में काटिलेज की हेल्प से जुड़े होते हैं। और बढ़ती उमर के साथ यह काटिलेज घिसने लग जाता है या डामज होने लग जाता है। इसकी वज़जा से बोल्स आपस में जब रब होते हैं तो इनमें पेन होता है। तो अब क्वेशन आए कि काटिलेज रिपेर कैसे करें। काटिलेज को नाचुरली रिपेर करना बहुत मुश्किल है। इसके लिए आपको बाहर से मेडिसन्स या सप्लिमेंट्स लेने ही पड़ेंगे। तो एड़्वाइस यह है कि अपने जॉइंट्स और बोल्स कर ख्याल रखें। और अगर एक एज के बाद आपको जॉइंट्स में पेन होता है तो सप्लिमेंट्स लेना स्टार्ट करते हैं। ताकि आपके काटियेज रिपेर हो सकी क्योंकि अगर यह बहुत जादा टैनेज होगे तो इन्हें रिपेर करना मुश्किल है। यह यह मैं आपको रिकमेंट करूँगी एन्मेगा की जॉइंट सपोर्ट। इसमें कोलाजन टाइप 2, ग्लुकोसमे, क्याश्यूम सिट्रेट, क्याश्यूम एस्कॉर्बेट और अद एमसम है। यह आपके काटियेज रिपेर में हेल्प करेगा और जॉइंट पेर और स्वेलिंग में बिलीव देगा। क्या देख एंद एंद दोर्ट।